तो आज हम लोग पढ़ेंगे वर्ड में इंसर्ट मेनू। ये एक फाइल हमने पहले से बना रखी है। इंसर्ट टैब आप देख सकते हैं ओपन है। Insert tab total pages tables ऐसे करके कुछ सेक्शन में डिवाइड है। ये ट्यूटोरियल बहुत ज़्यादा लेंदी ना हो इसलिए इसको मैंने टू पार्ट में डिवाइड किया है। तो फ़िलहाल हम लोग टेबल्स और इलस्ट्रेशन टैब को इस पार्ट में डिस्कस नहीं करेंगे, इसको आप मेरे सेकेंड पार्ट में देख सकते हैं। तो बात करते हैं कि आखिर ये इंसर्ट टैब का यूज क्या है। वर्ड में आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट इस डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है, कुछ फॉर्मेट है। आप टेक्स्ट के अलावा अगर एडिशनल कुछ अपने डॉक्यूमेंट में लगाना चाहते हैं तो वहाँ पे इंसर्ट मेनू का यूज होता है। जैसे कोई पिक्चर हो गया, कोई चार्ट हो गया, या कोई बना बनाया शेप हो गया, हाइपर लिंक हो गया, page number, date time, header footer, ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो हम टेक्स्ट के अलावा लगाते हैं। तो शुरू करते हैं पेजेस से। पेजेस में पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है कवर पेज। कवर पेज क्या है कि हम लोग जब कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं तो फर्स्ट पेज हमारा कैसा हो, फर्स्ट पेज का लुक कैसा हो, वो आप यहाँ पे इनबिल्ट कुछ कवर पेज दिए हुए हैं, इनमें से चूज कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने इसको चूज किया मोड, आप देख सकते हैं काफ़ी अट्रैक्टिव है ये कवर पेज। और यहाँ पे आप चाहें तो जो भी आपका रिलेटेड टेक्स्ट है लिख सकते हैं। ये फ़िलहाल मेरे कंप्यूटर का नेम है जो फर्स्ट इसमें हेडिंग था। जो भी आपके डॉक्यूमेंट का टाइटल है उसको आप चेंज कर सकते हैं एज your requirement. ठीक, तो ये तो बात हुई कवर पेज की। सिर्फ पहला पेज पे वो एक्शन होता है अप्लाई। कवर पेज के बाद है ब्लैंक पेज। ब्लैंक पेज क्या है देखते हैं। सपोज मान लीजिए कि मैंने इसको जूम आउट किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो पेज है, एक पेज पे पिक्चर लगा है, एक कवर पेज है। हमको इन दोनों के बीच में कवर पेज और ये जो Girfa स्टूडेंट हेल्प लिखा है, इन दोनों के बीच बीच में यहाँ पे एक पेज हमको चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, ये जैसे कवर पेज का जो ये लास्ट में है इस पर क्लिक कर दें हम, या मान लीजिए यहीं पे करते हैं इन दोनों पेज के बीच में। इसके बाद हमने क्लिक किया इंसर्ट ब्लैंक पेज, तो आप देख सकते हैं कि क्या हुआ, एक ब्लैंक पेज इंसर्ट हो गया। यहाँ पे टोटल सिक्स पेज थे और अभी ये नंबर ऑफ पेजेस जो है हमारे इंक्रीज हो गए ब्लैंक पेज। ठीक, जहाँ से मैंने पॉइंटर पे ऐड किया था उसके बाद से एक पेज और ऐड हो गया। तो इस टाइप से आप ब्लैंक पेज ऐड कर सकते हैं। इसके बाद है पेज ब्रेक। तो पेज ब्रेक को बताने के लिए मैंने एक नया वर्ड का डॉक्यूमेंट क्रिएट किया।
और एक क्वेश्चन मैंने लिखा कि what do you understand by control panel. Question है कि आप कंट्रोल पैनल से क्या समझते हैं। सपोज आप किसी स्कूल के लिए क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर कर रहे हैं और आपने क्या करना है, ऐसा क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर करना है कि आंसर आपको इसी सीट में लिखना है, यानी कि आपको अलग से कॉपी स्टूडेंट को नहीं देना है ये, ठीक। और एक पेज का है, इसका मतलब क्या है कि दूसरा क्वेश्चन हमको दूसरे पेज पे लिखना है, यानी कि अब हमको क्या है, एक ब्लैंक पेज की, मतलब ब्लैंक पेज नहीं, इस पेज पे फर्दर अब कुछ लिखना नहीं है। तो हमको अब जो, जो भी क्वेश्चन सेकंड है उसको हमको दूसरे पेज पे टाइप करना है। तो हमको क्या करना है, दूसरे पेज पे जाने के लिए क्या प्रेस करना होगा, या तो हम एंटर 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 प्रेस करते हुए चल जाएं, या जो इस, इस, इसका जो तरीका है वो ये है पेज ब्रेक। आप जिस पॉइंट पर हैं, जहाँ से हैं, पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे, उसके बाद वो, उसके बाद की चीज़ें दूसरे पेज पे चली जाएंगी। यहाँ पे कुछ नहीं है इसलिए हमको एक ब्लैंक पेज दिख गया। तो आप यहाँ पे एक इसी क्वेश्चन को फिर से मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया। इसके बाद पेज ब्रेक चाहिए तो शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस एंटर, यहाँ पे देख सकते हैं कंट्रोल प्लस एंटर, ठीक है। तो कभी भी आपको पेज को ब्रेक करना हो और न्यू पेज क्रिएट करना हो तो शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एंटर या पेजेस में जाके पेज ब्रेक, ठीक है। इसके बाद आते हैं टेबल और इलस्ट्रेशन को, तो हम नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे। सपोज मान लीजिए ये मेरे डॉक्यूमेंट का हेडिंग है Girfa स्टूडेंट हेल्प। अब हम ये चाह रहे हैं कि जब ये मेरा डॉक्यूमेंट बन जाए, कोई भी इस पर क्लिक करे तो मेरे वेबसाइट पे ट्रांसफ़र हो जाए। तो हमको क्या करना होगा, इसको हाइपर लिंक में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो किसी भी टेक्स्ट को आप चाहें तो हाइपर लिंक में कन्वर्ट कर सकते हैं। हाइपर लिंक का मतलब ये होता है कि उस पर्टिकुलर टेक्स्ट पे यूज़र जब क्लिक करता है तो वहाँ से जो लिंक भी आपने दिया है उस लिंक पे वो चला जाएगा। वो लिंक आपके सिस्टम में की कोई फाइल हो सकती है या कोई वेब एड्रेस हो सकता है। फिलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो टेक्स्ट है इसको मैंने सेलेक्ट किया और मैं इस पर लिंक देने जा, जा रहा हूँ अपने ब्लॉग का। तो आपको क्या करना है, पहले आपको टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है, हाइपर लिंक पर आना है, शॉर्टकट आप देख सकते हैं कंट्रोल प्लस के, ठीक है। कंट्रोल, या तो आप कंट्रोल प्लस के करें या इस पर क्लिक करें। क्लिक मैंने कर लिया। अब ये पूछ रहा है मेरा वेब एड्रेस, ठीक है। तो वेब एड्रेस मेरा क्या है, तो मेरा जो ब्लॉग का वेब एड्रेस है वो मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ कॉपी पेस्ट करने के लिए, Girfa स्टूडेंट, ये इसको मैंने कॉपी कर ले लिया और इस वेब एड्रेस को यहाँ पे पेस्ट कर दिया।
तो आप देख सकते हैं कि ये टेक्स्ट के नीचे ये ब्लू हो गया और अंडरलाइन आ गया है। नॉर्मली जो लिंक होता है हमारा ऐसा ही होता है, कहीं पर भी लिंक पे आप अंडरलाइन दे देखते हैं। अब हमने क्या किया, यहाँ पे माउस हम ले गए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिख के आ रहा है control plus click to follow the link, यानी कि ये वर्ड है इसलिए आप यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक करने पे उस पर्टिकुलर लिंक पे नहीं जा, जा जाएंगे। मैं फिर आपको क्या करना, कंट्रोल के साथ क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंट्रोल के साथ क्लिक करने को बोला है, तो हम क्या करने जा रहे हैं, कंट्रोल के साथ क्लिक किया हमने। अब देखिए वो हैंड के शेप में आ गया और ये हैंड का शेप ही इंडिकेट करता है कि ये पर्टिकुलर टेक्स्ट एक लिंक है और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो जो भी लिंक दिया गया है वहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे। चलिए करते हैं, मैंने कंट्रोल को प्रेस किया है, ये पहचान है कि ये हैंड आ रहा है। मैंने जब कंट्रोल को छोड़ा तो हैंड चला गया। कंट्रोल के साथ क्लिक किया और देख सकते हैं आप कि जो मैंने लिंक दिया है वो लिंक ओपन हो गया। तो इस तरीके से आप हाइपर लिंक लगा सकते हैं जब भी ज़रूरत हो। अब बात करते हैं बुकमार्क की। बुकमार्क क्या है? बुकमार्क अप्रोक्स वैसा ही है जैसा हम लोग बुक्स में बुकमार्क का यूज करते हैं। हम लोग पेज को मोड़ देते हैं या पेज में कुछ लगा दे देते हैं। आजकल जब हम लोग नए बुक्स लेने जाते हैं तब भी हमको एक बुक मार्क मिलता है। आप डायरी वगैरह में देखेंगे कि एक रिबन लगा रहता है, जिससे हमको ये पता चलता है कि हम किस पेज पे लास्ट वर्क रिसेंटली वर्क कर रहे थे। तो आप देख सकते हैं कि जो ये हमारा है इसमें टोटल सिक्स पेजेस हैं। तो हम एक बुक मार्क बनाना चाह रहे हैं। बुक मार्क में इस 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 पेज पे कहीं ना कहीं एनियक के बारे में लिखा है। एनियक क्या था? फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। तो हमने यहाँ पे एनियक का नाम लिख दिया। फिर हम हम ये चाहते हैं कि जब भी ये एनियक पे क्लिक करे तो ये टॉपिक जहाँ भी लिखा है वहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाए। तो हमको क्या करना है कि आ, मतलब बुक मार्क क्या है कि जगह जगह बुक मार्क बनाना। तो आते हैं, जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है एनियक, हमने इसको सिलेक्ट किया और बुक मार्क पे आए। यहाँ पे पहले से बहुत सारे बुक मार्क बने हुए हैं, तो मैंने इस सेक्शन को नाम दे दे दिया ई कंप्यूटर। एनियक पे ये लिंक पहले से लगा हुआ है, तो फिलहाल मैंने इसको डिलीट करके कोई और टेक्स्ट लिखा, मैंने लिख दिया फर्स्ट कंप्यूटर। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, सेलेक्ट किया। आप चाहे तो पूरे को सेलेक्ट कर सकते हैं। बुक मार्क पे आए और हम हमने नाम दिया एफ कंप्यूटर, यानी कि फर्स्ट कंप्यूटर एब्रीविएट फॉर्म में हमने लिखा है। और इसको हमने क्या किया, ऐड कर दे दिया एफ कंप्यूटर।
ठीक, फिर हमने इसको यहाँ पे ऐड कर दे दिया, तो ये आपका ऐड हो गया। कॉम मैंने नाम दिया था। अब तो ये बुकमार्क बन गया आपका। अब अगर कभी आपको इस बुकमार्क को विजिट करना है तो आप कैसे विजिट करेंगे, ठीक है। तो हम आ, आते हैं फर्दर, हम डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी हैं, कहीं पर भी हैं, कहीं पर भी हैं। अब हमको उस पर्टिकुलर बुकमार्क पे जाना है तो आप अपने डॉक्यूमेंट पे जगह जगह बुकमार्क बना सकते हैं। आपको बुकमार्क बनाने के लिए क्या करना है, जैसे ये मैंने एक पैराग्राफ सेलेक्ट किया और मैंने यहाँ पे लिख दिया समरी, हम एक बार फिर से करके दिखा रहे हैं। और हमने इस समरी को सेलेक्ट किया, बुकमार्क पर आए और हमने नाम दे दिया एस यू एम शॉर्ट में समरी, ठीक। और अब हम कहीं पर भी है डॉक्यूमेंट में हम रीड कर रहे हैं और हमको चाहिए कि हमको बुकमार्क उस मतलब इस डॉक्यूमेंट का समरी कहाँ है, तो वहाँ पे क्या करना होगा, बुकमार्क पर हम आए और यहाँ पे पहले से इतने सारे बने हुए हैं तो देख सकते हैं। समरी को मैंने सम नाम था दिया और यहाँ पे ऐड है, डिलीट है, गो टू है। अगर आप डिलीट करना चाहते हो किसी बुकमार्क को तो डिलीट कर डिलीट कर सकते हैं। मुझे क्या करना है, इस समरी वाला जो था मैं मैंने सम नाम दिया है गो टू, और आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया। तो बुकमार्क एक जब आपका डॉक्यूमेंट में नंबर ऑफ पेज ज़्यादा है तो एक फॉर्मल वे है डॉक्यूमेंट में ज़्यादा तेज़ी से नेविगेट करने के लिए। तो बुकमार्क लगाने से आपके जो रीडर को है उसको इफिशियंसी इंक्रीज हो, होती है कंटेंट को फाइंड आउट करने के लिए। ओके, नाउ नेक्स्ट है क्रॉस रेफरेंस। नेक्स्ट है आपका क्रॉस रेफरेंस। ये क्रॉस रेफरेंस क्या है, जैसा कि इसका नाम सजेस्ट कर रहा है एक रेफरेंस लेकिन क्रॉस। तो क्रॉस रेफरेंस में हम क्लिक करते हैं, फिर देखते हैं क्या है इसका मतलब। क्रॉस रेफरेंस में जब हमने क्लिक किया तो यहाँ देखिए दिख रहा है रेफरेंस टाइप में इतने तरीके के रेफरेंस यहाँ पे है, bookmark, footnote, endnote, equation, figure and table. तो बुकमार्क क्या है हम लोगों ने देख ले लिया। एंड नोट क्या है, डॉक्यूमेंट के लास्ट में कोई अगर नोट होता है। फुट नोट क्या है, फुट नोट जैसे कि हम हम लोग हो, होता है ना किसी चीज़ के बारे में कोई हिडन इंफॉर्मेशन देते हैं, जैसे एड वगैरह में किसी प्रोडक्ट का रेट आता है तो उसके ऊपर स्टार लगा रहता है। स्टार का मतलब होता है नियम हुआ शर्त है, वो नीचे छोटे में लिखा रहता है। तो क्रॉस रेफरेंस का मतलब क्या है कि आपके डॉक्यूमेंट में जितने भी बुकमार्क बने हैं आप उसको कहीं पर भी ऐड कर सकते हैं। जैसे सपोज हमको यहीं पे दे दिखाना है कि जो हमारा यूजर है आ, ये यहाँ तक पढ़ा और हमने हम हम चाह रहे हैं कि यहीं पे जो मैंने अभी रिसेंटली समरी के लिए बुक मार्क बनाया, तो मैं चाह रहा हूँ कि यहीं पे कुछ ऐसी चीज़ें हम मतलब उस समरी वाले बुक मार्क को यहाँ पे ऐड कर दें, तो क्या होगा कि वहाँ पे ज़्यादा जल्दी से ट्रांसफ़र होने के लिए। तो आपने क्या करना है, बुकमार्क में जाएंगे, यहाँ से सेलेक्ट हमने कर लिया बुकमार्क, और जब हमने बुकमार्क सेलेक्ट किया है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बुकमार्क टेक्स्ट है, इसके अलावा कितने हैं ऑप्शन। आप चाहो तो पूरा पूरा बुकमार्क का टेक्स्ट लगा सकते हैं, वो बुकमार्क किस पेज नंबर पे वो लगा सकते हैं, किस पैराग्राफ पे उस पैराग्राफ का नंबर लगा सकते हैं, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो फिलहाल मैं क्या करने जा रहा हूँ, बुकमार्क टेक्स्ट। तो यहाँ पे क्या है लिखा, हम देखिए कहाँ पर है मेरा कर्सर, यहाँ पर है, क्रॉस रेफरेंस में आए, बुकमार्क हमने सेलेक्ट किया और फिर यहाँ से सेलेक्ट कर लिया सम, और हमने यहाँ पे क्या सेलेक्ट किया है, बुकमार्क टेक्स्ट। तो उस बुकमार्क का जो भी टेक्स्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा, इंसर्ट। ये देखिए समरी यहाँ पे लिख के आ गया। और आप देखना जब मैं यहाँ पे माउस लेके जा रहा हूँ तो कंट्रोल के साथ क्लिक करने को कह रहा है, यानी कि ये एक रेफरेंस भी है, क्रॉस रेफरेंस है। अब अगर यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो हम सीधे उस पर्टिकुलर एरिया पे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो इस, इस तरीके से आप तरह तरह के बुकमार्क जो है लगा सकते हैं, ठीक। और भी इसमें कई तरीके के हैं बुकमार्क, जैसे हमको एंड नोट पे लगाना है, फुट नोट पे लगाना है, तो आप जो भी चीज़ करेंगे वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा और जब वहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो पर्टिकुलर वहीं पे आ जाएगा। जैसे बुकमार्क में अभी जैसे हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया सपोज सम, और फिर देखिए अब हम यहाँ से क्या सेलेक्ट करने जा रहे हैं, पेज नंबर। तो ये क्या करेगा, ये जो समरी है जिस पेज नंबर पे है उस पेज नंबर को ऐड कर देगा। पेज नंबर सेवन पर है, ठीक। और हम और ये चीज़ यहाँ भी चलेगा, कंट्रोल के साथ आप जब क्लिक करेंगे पूरा यहाँ पे आएगा। तो फिलहाल हम इस पर क्लिक करके देखते हैं कि क्या वो पेज नंबर सेवन पे है। आप यहाँ पे पेज नंबर पे ध्यान दीजिए, अभी हम लोग सेकंड पेज पे हैं, देखते हैं कि जब क्लिक करते तो क्या सातवें पेज पे जाते हैं। तो मैंने कंट्रोल के साथ क्लिक किया, ये छोटा होने की वजह से नहीं क्लिक हो जा रहा है। आप देख सकते हैं कि हमारा कंट्रोल पेज नंबर सेवन पे आ गया, ठीक है। तो ऐसे तरह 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 के उसमें बुकमार्क के ऑप्शन हैं, जिसको आप चाहें उसको लगा सकते हैं, ठीक। ओके, नाउ अब नेक्स्ट जो है ऑप्शन वो है हेडर एंड फुटर का। तो हेडर एंड फुटर क्या है इसको देख लें। हम लोग डॉक्यूमेंट बनाते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितने सारे पेजेस हैं। अगर आपको कभी भी किसी डॉक्यूमेंट के टॉप पे कुछ लिखना है और बॉटम में कुछ लिखना है तो आप वहाँ पे हेडर और फुटर का यूज कर सकते हैं। अगर आपको डॉक्यूमेंट के टॉप पे कुछ लिखना है तो हेडर का यूज करेंगे। प्रीव्यू में भी आप देख सकते हैं। अब हम अगर हम जब यहाँ पे ले जा रहे हैं फुटर तो आप देख सकते हैं प्रीव्यू में, में भी यहाँ पे दिख रहा है, फुटर में नीचे की ओर, हेडर में ऊपर की ओर हर एक पेज पे लगा रहता है। जैसे हम लोग एग्ज़ाम देने जाते हैं और जो हमारा पेपर है अगर वो मोर देन वन पेजेस का होता है तो सब्जेक्ट का नाम हर एक पेज पे होता है, तो वो हेडर का हिस्सा होता है। पेज नंबर हर एक पेज के लास्ट में होता है तो वो फुटर का हिस्सा होता है। तो फिलहाल हम क्लिक करते हैं हेडर पे और ये ठीक, और हेडर पे हमने लिख दिया कि कंप्यूटर इंफॉर्मेशन। ओके, आप इसका फॉन्ट वगैरह चाहे तो सेट कर सकते हैं, जैसा चाहे वैसा। फिलहाल मैंने यहाँ पे लिखा कंप्यूटर इंफॉर्मेशन। हेडर से अगर आपको बाहर आना है तो आप देख सकते हैं कि जो ये मेरा वर्किंग एरिया है ये टू पार्ट में डिवाइड हो गया। नीचे की हिस्से, नीचे का जो पार्ट है वो डिजेबल हो गया है, एक्टिव नहीं है। अगर आप माउस से क्लिक करें तो नहीं आएगा। इसका मतलब कि हम लोग अभी हेडर एडिट मोड में हैं। जब आपको इससे बाहर आना है तो ये जो वर्किंग एरिया है यहाँ पे डबल क्लिक करना है तो आप उसमें आ जाएंगे। अभी देखिए हेडर हर एक पेज पे आ रहा है कि नहीं, मैंने जूम आउट किया तो आप देख सकते हैं कि हेडर हर एक पेज पे आ रहा है। ठीक, तो इस तरीके से आप किसी पेज पे कुछ लगाना चाहते हैं टॉप पे तो वो आप हेडर के थ्रू लगा सकते हैं। जैसे हेडर है वैसे ही इसके अपोजिट में क्या है, फुटर। फुटर पर हम आए आए तो देखिए फुटर में क्या क्या चीज़ देख रहा है, इतने तरीके के फुटर हमको दिख रहे हैं। फिलहाल मैंने ये वाला फुटर लिया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पेज नंबर अपने आप लगा दिया और कुछ भी अगर आपको लास्ट में लगाना है, जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया PTO और बाहर में डबल क्लिक किया, देखते हैं, देखिए page number two PTO, page number three PTO, page number four PTO। ठीक है, तो इस तरीके से आप हेडर और फुटर को लगा सकते हैं। हेडर और फुटर को अप्लाई करने के एक शॉर्टकट तरीका है, वो क्या है, वो देखिए ये है। जैसे ये जो है आपका, ये जो है मार्जिन एरिया है, ये आपका मार्जिन एरिया, ये टॉप मार्जिन और ये बॉटम मार्जिन। ठीक, जब आप मार्जिन एरिया पे डबल क्लिक करते हैं तो भी आपका हेडर फुटर एक्टिव हो जाता है। एस्केप करने से बाहर आ जाएंगे। देखिए फुटर पे मैंने डबल क्लिक किया तो ये भी आ गया, एक्टिव हो गया। खैर, तो ये तो बात हुई हेडर और फुटर की। नाउ नेक्स्ट है option page number. Page number जब हमने फुटर लगाया था तो वो अपने आप आ गया, और अगर आप चाहें तो पेज नंबर को लगाना चाहते हैं और भी कई है ऑप्शन, जैसे पेज के टॉप पे लगाना है तो ये है ऑप्शन, पेज के बॉटम पे लगाना है तो ये है ऑप्शन, तरह तरह के ऑप्शन। सिंपल है, आप पेज नंबर को जहाँ चाहे वहाँ लगा सकते हैं।
अब बात करते हैं टेक्स्ट बॉक्स की। टेक्स्ट बॉक्स क्या है, हमने क्लिक किया, आप प्रीव्यू को देखें, प्रीव्यू में ही इमेज क्लियर हो जा रहा है कि टेक्स्ट बॉक्स क्या है। टेक्स्ट बॉक्स का मतलब कि एक बॉक्स नुमा चीज़ आती है, उसको आप पेज पे जहाँ चाहे वहाँ लगा सकते हैं। फिलहाल मैंने ये वाला टेक्स्ट बॉक्स लिया, देख सकते हैं इसने टेक्स्ट को ट्रांसफ़र कर दिया। तो आप जो भी चाहें यहाँ पे लगा सकते हैं। ज-, जैसे फ़िलहाल मैंने इस टेक्स्ट को कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। और टेक्स्ट बॉक्स की खास बात क्या है कि आप इसको चाहे जहाँ भी ड्रैग करके रख सकते हैं, ये अपने मतलब जो इसके आसपास के टेक्स्ट हैं उसको एडजस्ट कर लेगा। आप देख सकते हैं कि कितना, कितना अट्रैक्टिव पैटर्न ये बना हुआ है। ठीक है, तो इस टाइप से तरह तरह के टेक्स्ट बॉक्स के वहाँ पे लेआउट है, उनको आप चाहे तो यूज कर सकते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है क्विक पार्ट। क्विक पार्ट बहुत सारे वर्ड के यूजर है जिनको इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, आ, लेकिन आप आ, क्या है इसका यूज ये है कि जो हमारा वर्ड का डॉक्यूमेंट है इसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन को सेव करना। वो कैसे इंफॉर्मेशन है, वो फर्दर डिस्क्रिप्टिव इंफॉर्मेशन होते हैं हमारे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड। जैसे डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी आपको यहाँ पे दिख, दिख रहा है, इसका ऑथर कौन है, किसने बनाया है, कीवर्ड क्या है, पब्लिक डेट क्या है, स्टेटस क्या है, टाइटल क्या है, तरह तरह की चीज़ें वो आपको विजुअल फॉर्म में डॉक्यूमेंट पे नहीं दिखेगा। जब आप इसको राइट क्लिक करेंगे तो वहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में दिखता है। जैसे टाइटल में हम आए और हमने यहाँ पे लिख दिया, सॉरी टाइटल, टाइटल पे हमने लिख दिया, यहाँ पे Girfa लिखा हुआ है, मान लीजिए मैंने लिख दिया स्टूडेंट हेल्प। ओके, नाउ अब हमने इसको सेव कर दिया, ये डॉक्यूमेंट मेरा डेस्कटॉप पे सेव है, ये बना हुआ है। अब हम इसके प्रॉपर्टीज़ पर आते हैं और डिटेल में जाकर देखते हैं। तो टाइटल में जो भी चीज़ें हमने ऐड की है, ये, ये डॉक्यूमेंट में पहले से सेव हो चुका है, इसलिए टाइटल नहीं आ रहा है। अगर हम एक न्यू डॉक्यूमेंट ले लें, जैसे कि ये है, और हमने यहाँ पे इंसर्ट में आए और क्विक पार्ट में आए, टाइटल पे आए और हमने यहाँ पे लिख दिया Girfa. इसको सेव की किया डेस्कटॉप पे और आकर इसकी प्रॉपर्टी देखते हैं।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे हैं, टाइटल नहीं आया। ऑथर चलिए ऐड करके देखते हैं। यहाँ पे हम आ गए क्विक पार्ट, ऑथर, ऑथर में हमने लिख दिया राजकुमार, ये मेरे कंप्यूटर का नाम ले लिया है। टाइटल ऐड नहीं हुआ था, टाइटल में हमने कर दिया Girfa और इसको सबको सेव करके इस डॉक्यूमेंट को क्लोज कर दिया और रिफ्रेश किया। देखते हैं डिटेल में, और आप देख सकते हैं कि टाइटल Girfa और कुछ मैंने लिखा था और क्या मुझे ध्यान नहीं आ, आ रहा है, कुछ और हम लिखे थे, खैर ऑथर का नाम थे लिखे, तो ऑथर नाम में मैंने राजकुमार लिखा था। ये देखिए, ये तो कंप्यूटर का नाम है, ये लास्ट सेव बाई राजकुमार, आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑथर का नेम और टाइटल। तो ये है, आप अगर अपने वर्ड के डॉक्यूमेंट पे कुछ इंफॉर्मेशन ऐड करना चाहते हैं जो कि उसके प्रॉपर्टी में दिखें और ये हमेशा ऑलवेज रहेगा, तो आप क्विक पार्ट में डॉक्यूमेंट में जाके तरह तरह के यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ हैं। थोड़ा सा ये एडवांस यूज़र के लिए हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है ऑप्शन वो है वर्ड आर्ट। वर्ड आर्ट में आप अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा स्टाइलिश लिख सकते हैं। आपने ये टेक्स्ट कहीं ना कहीं कभी ना कभी किसी न किसी को फॉर्मेटिंग में यूज करते हुए देखा होगा। फिलहाल मैंने यहाँ पे हमने लिख दिया Girfa, क्योंकि ये मेरे ब्लॉग का नाम है इसलिए मैं इसको बार बार लिखता हूँ। आप जो चाहें वो लिख सकते हैं। स्टूडेंट हेल्प, यहाँ पे साइज है, बोल्ड है, इटैलिक है, फॉन्ट है, सेट कर सकते हैं। ये देखिए, इसको आप वेक्टर है, आप जितना चाहे उतना छोटा बड़ा कर सकते हैं, जहाँ चाहे वहाँ पे रख सकते हैं। काफ़ी पावरफुल चीज़ है और ये डॉक्यूमेंट में काफ़ी काफ़ी अट्रैक्टिव बनाता है अगर आपको इस टाइप का कुछ करना है तो। वर्ड आर्ट आपके सामने है, इतने तरीके के स्टाइल के ऑप्शन है, जिसको चाहे उसको आप यूज कर सकते हैं। जब आप इस वर्ड आर्ट पे डबल क्लिक करते हैं, डबल क्लिक, ये आप देख देखना यहाँ पे हमारे इसमें क्या क्या मेनू दिख रहा है, व्यू, डेवलपर, और जब मैंने डबल क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फॉर्मेट मेनू ओपन होके आ गया, ठीक। और आप चाहें तो बाद में अब यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, जैसे ये मैंने इसका स्टाइल चेंज कर दिया, तरह तरह के हैं इस स्टाइल। अब देखिए ये जो है स्टाइल यहाँ पे शैडो इफेक्ट में देख सकते हैं आप क्या क्या है। शैडो आपको कैसा चाहिए, शैडो की सेटिंग हो हो गई। फिर ये क्या है, शैडो कहाँ पे होना चाहिए, ऊपर नहीं नीचे, शैडो की सेटिंग है। थ्री डी इफेक्ट बहुत ही पावरफुल है और मुझे तो मतलब बहुत ही प्यारा लगता है ये। कोई भी आपने यहाँ पे ले, ले लिया इफेक्ट, देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये मैंने लिया, अब देखिए क्या अट्रैक्टिव इफेक्ट मिल रहा है आपको, देख रहे हैं।
तो इस टाइप से आप थ्री डी इफेक्ट भी कर सकते हैं इस पर। ठीक, अच्छा नाउ आते हैं और क्या है इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है हमारा ड्रॉप कैप। ड्रॉप कैप हम लोगों ने देखा है न्यूज़पेपर वगैरह में जो हम लोग लिखते हैं, कुछ कुछ टेक्स्ट जो है पहला कैरेक्टर है जो कैपिटल में हो, होता है। बेसिकली ये न्यूज़पेपर में ही देखने को मिलता है। तो ड्रॉप कैप के लिए आपको क्या क्या करना है, आप पहले पैराग्राफ को आप डॉक्यूमेंट में हैं कहीं पर भी जिसको भी आपको ड्रॉप कैप बनाना हो, जैसे देखिए यहाँ पे देख रहा है, इसको मैंने एंटर कर दिया ताकि ये नीचे आ जाए और यहाँ पे ड्रॉप कैप हमने लगा लगा लिया। नन है, इफेक्ट आप देख सकते हैं। इन मार्जिन करेंगे तो जो मार्जिन एरिया छूटा हुआ है वहाँ पे ले लेगा, ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा। और भी जो इसमें सेटिंग है कि कितने लाइंस आप मैक्सिमम ड्रॉप करना चाहते हैं, तो मैक्सिमम दस लाइन आप ड्रॉप कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप चाहो तो ड्रॉप कैप करके थोड़ा सा अट्रैक्टिव टेक्स्ट बना सकते हैं। ठीक, ड्रॉप कैप के बाद है सिग्नेचर लाइन। सिग्नेचर लाइन का मतलब ये जब आप लेटर वगैरह ले, ले, लिखते हैं, डियर सर डियर मैम, वो सारी चीज़ें हैं जो कि आप खुद से भी लिख सकते हैं। डेट टाइम कहीं पे लगाना है तो डेट टाइम आप लगा सकते हैं, जैसे कि ये है मंडे समथिंग समथिंग। ऑब्जेक्ट को हम अभी छोड़ रहे हैं, जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है उसमें बताएंगे। इक्वेशन क्या है, हम कोई डॉक्यूमेंट बना रहे हैं और हमको कोई मैथमेटिकल इक्वेशन ऐड करना है तो यहाँ पे तरह तरह के इक्वेशन है। अब आप इनकी वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि क्या क्या इक्वेशन यहाँ पे आए हैं। ठीक, इक्वेशन के बाद सिंबल है, तरह तरह के सिंबल हमारे पास हैं। देखते हैं क्या क्या है ऑप्शन सिंबल के। सिंबल में आते हैं, देख सकते हैं, जैसे बीटा अल्फा क्या कहना, ये जैसे कॉपीराइट का सिंबल, तो इस टाइप की चीज़ें आप देख सकते हैं। तो ये तो था इंसर्ट मेनू का पहला पार्ट। दूसरे पार्ट में हम और भी चीज़ें डिस्कस करेंगे। जो चीज़ें आपको समझ में नहीं आई हो आप उसको रिक्वेस्ट करके देखें, प्रैक्टिस करें। इंसर्ट मेनू में जितने भी हैं ऑप्शन, इंसर्ट मेनू का यूज करके आप अपने जो वर्ड की एडिटिंग है उसको और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव और भी ज़्यादा पावरफुल बना सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you for watching.